Hello everyone and greetings to all of you. सभी साथियों को मेरा नमस्कार। स्वागत है आपका 12 सितंबर के न्यूज़पेपर एनालिसिस में, जिसमें हम विभिन्न अखबारों के आर्टिकल्स को कवर करते हुए आपके सामने की पॉइंट्स को लाएँगे। शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। पहली news हमारी है Centre plans to open TRAI chairperson's post to private sector. जो हमारे T R A I TRAI telecom regulatory authority of India है, इनके चेयरपर्सन जो जनरली गवर्नमेंट अपॉइंट करती है अधिकारियों के बीच में से ही, अब गवर्नमेंट चाह रही है कि प्राइवेट सेक्टर का कोई व्यक्ति इसको टेक ओवर करे। Centre is considering an amendment to TRAI Act 1997. According to changes being considered under the upcoming telecommunications bill, the amendment could specifically specify that the regulator's chairperson can be from private sector. देखिए, Center has signaled its changing approach towards appointing people from the private sector to head key regulatory bodies from SEBI and Data Protection Board of India. ये चीज़ हमको पहले भी दिख गई थी कि गवर्नमेंट जो है धीरे धीरे गवर्नमेंट जैसे कि आपका एयर इंडिया था उसको प्राइवेट हाथों में दे दिया। तमाम प्राइवेट सेक्टर के लोगों को क्यों गवर्नमेंट ला रही है कि bureaucracy पे बहुत लंबे समय से सवाल उठ रहा है कि ब्यूरोक्रेट्स जो होते हैं वो सही से बड़ी संस्थानों को रन नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उनका माइंडसेट कहीं ना कहीं गवर्नमेंट वाला होता है, सरकारी वाला, ग्रो करने वाला नहीं होता है, ये ऐसे लोग कहते हैं। वहीं पे जो एक प्राइवेट सेक्टर का पर्सन होता है, इसका माइंडसेट होता है पॉजिटिविटी, ग्रोथ, प्रॉफिटेबिलिटी और टारगेटेड रहता है हमेशा। ठीक है, इसलिए गवर्नमेंट प्राइवेट सेक्टर के लोग को चाह रही है कि वो की बॉडीज़ में जाएं। सेबी में हमने देखा माधवी बेरी बूच को लाया गया। डेटा प्रोटेक्शन बोर्ड पे हमने देखा इसमें भी आपके प्राइवेट व्यक्ति को लाया गया। धीरे धीरे गवर्नमेंट इससे टॉप लेवल पे लाल फीताशाही या फिर अननेसेसरी ब्लॉकेज को ख़त्म करने का प्रयास कर रही है। वेरी गुड। अब ट्राई की बात हो ही रही है तो हम जान लेते हैं कि ट्राई की स्थापना ट्वेंटी फरवरी ट्वेंटी फरवरी 1997 में हुई थी साथियों। 1997 में हुई थी। टेलीकॉम रेगुलेटरी, ये बेसिकली टेलीकॉम सेक्टर, जितने मोबाइल टावर्स हैं आपके, इंटरनेट है, दुनिया भर की टेक्नोलॉजी नेटवर्क रिलेटेड है, इसको ट्राई ही रेगुलेट करती है। आपकी जो मोबाइल कंपनीज एयरटेल हैं, वोडाफोन, जियो, इन सबको रेगुलेट करती है। इसका हेडक्वार्टर्स अगर हम जानना चाहें तो ये है न्यू delhi में। इसका हेडक्वार्टर साथियों है न्यू delhi में, नई दिल्ली।
ट्राई में आपका एक चेयरपर्सन होते हैं, चेयरपर्सन होते हैं वन, ओके। इनके साथ में, इनके साथ में अदर बोर्ड मेंबर्स भी प्रेजेंट होते हैं, जैसे वाइस चेयरपर्सन हो गया और मेंबर्स होते हैं, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है जानना। इनका कार्यकाल जो होता है ये बेसिकली थ्री इयर्स का होता है, थ्री इयर्स का होता है और sixty five years of age, sixty five years of age का होता है, ठीक है। इनका काम क्या होता है, जैसे मैंने आपको बताया था कि नेटवर्किंग और रेगुलेट करना ये आपकी टेलीकॉम कंपनीज़ को और सेवाएँ प्रदान करना गवर्नमेंट को, ठीक है। अब इसकी बात हो रही है तो ये क्योंकि अपने आप में रेगुलेटरी अथॉरिटी है और जहाँ पे भी रेगुलेटरी अथॉरिटी होती है वहाँ पे रेगुलेशन मेंटेन करने के लिए कानून होता है और कानून की सुनवाई कहाँ होती है, तो बेसिकली ट्राई का अपना ट्राइब्यूनल है जिसे हम कहते हैं T D SAT, T D SAT, telecom dispute settlement and appellate tribunal, telecom dispute settlement and appellate tribunal. ये ट्राइब्यूनल बेसिकली डिस्प्यूट्स देखता है। ट्राई अगर मान लीजिए किसी कंपनी के खिलाफ कोई एक्शन लिया है उसको लेकर खासकर, या फिर किसी कंपनी का कोई लाइसेंस रद्द करा है उसको लेकर, किसी कंपनी के पेनाल्टी लगाई है गलत प्रैक्टिस को लेकर, या किसी कंपनी में अपॉइंटमेंट्स जो हैं बोर्ड मेंबर्स के गलत तरीके से हुए हैं। और यहाँ मैं किसी कंपनी से बात कर रहा हूँ आपकी तो सिर्फ और सिर्फ टेलीकॉम सेक्टर से बात कर रहा हूँ। लाइसेंसिंग वगैरह देखना, लाइसेंसिंग डिस्प्यूट होते हैं, किसी का लाइसेंस एक्सपायर हो गया फिर भी वो काम कर रहा है, ठीक है, और एक्स वाई जेड सारी चीज़ें जो टेलीकॉम सेक्टर से ही रिलेटेड हैं, ठीक है। इसमें जो होता है आपका चीज़ ध्यान रखिएगा कि जो टी डी सैट होता है, क्योंकि ये ट्राइब्यूनल है तो इसमें जो चेयरपर्सन का अपॉइंटमेंट होता है वो सी जी आई साहब को भी बता के किया जाता है, कंसल्टेशन दी जाती है उनकी, ठीक है। इसमें आने के लिए आपको जो है ना सुप्रीम कोर्ट के जज होना चाहिए, मतलब पास्ट में, या फिर आप सुप्रीम कोर्ट के जज होने के काबिल होने चाहिए, ठीक है, या फिर सीधे सी चीफ जस्टिस हाई कोर्ट के आ, आप होने चाहिए काबिल, मतलब उस क्वालिफिकेशन में, ठीक है। इसका जो ट्राइब्यूनल का आपका होता है, इसका इनका जो टेन्योर होता है चेयरपर्सन का, ये फोर इयर्स का होता है, फोर इयर्स का होता है और sixty five years of age में इनका रिमूवल हो जाता है। आगे बढ़ते हैं।
ये खबर है साथियों शांति स्वरूप भटनागर अवार्ड्स को लेके। जैसा कि हम जानते हैं कि गवर्नमेंट साइंस के क्षेत्र में ये अवार्ड बहुत लंबे समय से देती आ रही है, बहुत लंबे समय से देती आ रही है, मगर ये अब फिर से अवार्ड अनाउंस करा गया है और दिया भी गया है साइंटिस्ट लोगों को। शांति स्वरूप जी बहुत ही जाने माने साइंटिफिक एकेडमिशियन थे, ठीक है। और इवन ये जो सी एस आई आर है, सी एस आई आर है, सी एस आई आर, इसके ये पहले डायरेक्टर जनरल थे। इनको जो शांति भूषण जी हैं, शांति भूषण जी जो हैं, इनको पता क्या कहा जाता है? इनको कहा जाता है father of research laboratories, father of research laboratories, father of research laboratories, ठीक है। शांति स्वरूप जी को बहुत क्वालिफाइड साइंटिस्ट हैं ये। After being held back for a year, the country's top annual science prize, Shanti Swarup Bhatnagar Awards have been celebrated. इसमें बेसिकली जो अवार्ड दिए गए हैं आपको, ये बारह साइंटिस्ट को दिए गए हैं। Two each were selected for five of the seven categories. Categories क्या हैं इसमें? Physical science, biological science, chemical science, mathematics, engineering services, engineering, ठीक है। While one each was picked in the field of earth and planetary, ठीक है ना। अर्थ प्लानिटरी साइंस से एक को लिया गया और ऊपर वाली इन सबसे दो दो को लिया गया, दो को लिया गया, एक को लिया गया, ठीक है। अपूर्व खरे जी को मिला है, अपूर्व, अपूर्व खरे, ओके। विमल मिश्रा, ओके। बाकी हमें आगे जाने को मिलेगा।
आगे आते हैं। ट्वेंटियथ आसियान समिट हुई थी, उसको लेके आर्टिकल है। ट्वेंटियथ आसियान समिट हुई थी, उसको लेके आर्टिकल है। ये आर्टिकल बहुत ही अच्छा है। मैं इसमें सीधे मुद्दे पाना चाहता हूँ, इसमें जो जो बातें की गई हैं। पहले एक चीज़ जान लेते हैं कि आसियान जो है उसके बारे में थोड़ा सा हिस्ट्री एक। आसियान बेसिकली जो साउथ ईस्ट एशियन नेशंस हैं, इनका एक ग्रुप है जिसे आसियान को 8 अगस्त 1967 में स्थापित किया गया था बैंकॉक, थाईलैंड में। ठीक है, इसी को बैंकॉक डिक्लेरेशन भी कहते हैं। बैंकॉक डिक्लेरेशन ये आसियान से संबंधित है। ओके, इसको कौन से कौन से देश ने स्थापना की थी, कौन सी कौन सी कंट्रीज़ हैं जो माई बाप हैं आसियान की। बेसिकली इसमें आपकी Malaysia, Indonesia, Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore और थाईलैंड फाउंडिंग फादर्स हैं आपके। बाद में बहुत सी कंट्रीज जुड़ी भी थी, वियतनाम आपकी, ब्रुनेई, वो कंट्रीज आती गई। आगे देखते हैं। इस आर्टिकल में बताया गया है जो हाल ही में आसियान समिट हुई थी, इस समिट में क्या-क्या बातें की गई और ट्वेंटी समिट में जो एजेंडास को तय करा गया था उस पर क्या पॉजिटिव, क्या ग्रोथ रही। मैं इसको जूम करता हूँ, थोड़ा सा ब्लर हो गया है, इसको हम पीडीएफ शेयर कर देंगे आपके सामने, सॉरी फॉर that.
अगला आर्टिकल है कॉशियसली ऑन एआई पे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेके इसकी रेगुलेशन के बारे में आर्टिकल था। While acknowledging risk, it would be inadvisable to impede the advancement of AI's competence or intelligence. Our challenges are intricate and the AI offers substantial promise for their solutions. तो AI हमारी समस्याओं का हल है। Our ability to address, address these issues without technological advancement is limited. This is Enrico Fermi's team emphasized the importance of control rods in the development of first nuclear reactor. Our approach to AI should be ensuring it remains control control. क्या कहा इसमें? इसमें बेसिकली ये कहा है कि जैसे एग्जांपल दिया है एनरिको फर्मी ने, जैसे न्यूक्लियर रिएक्टर में कंट्रोल रॉड का जिक्र करा था, कंट्रोल रॉड्स के बारे में शुरुआत में कि न्यूक्लियर रिएक्टर को कंट्रोल भी तो रखना है ना, अगर न्यूक्लियर रिएक्टर को कंट्रोल नहीं करोगे तो ये फट जाएगा। ऐसे ही हमको एआई जो कि अपने आप में बहुत ज्ञान का सागर है, एआई जो इंटेलिजेंस के भारती है अपने आप में, हमें इसे कंट्रोल करना पड़ेगा। और हमारी कंट्रोल रॉड्स, कंट्रोल रॉड्स क्या होंगी? हमारे कानून, हमारे नियम होंगे जो हमारी कंट्रोल रॉड्स के रूप में काम करेंगे। आगे देखते हैं, एआई को लेके जितनी मार्केट में अपॉर्चुनिटीज़ हैं उतना ही एआई के आने से मार्केट में चेंजेस भी देखने को मिलेंगे। और ये वही चेंजेस हैं जो कि प्रेजेंट सिस्टम को पूरी तरीके से बदल सकते हैं। जो प्रेजेंट रनिंग सिस्टम है हमारा, इसमें एक overall round the clock change आ जाएगा एआई के माध्यम से। अब कंप्यूटर में एआई और मशीन लर्निंग में क्या लिंक है या क्या डिफरेंस है? देखिए, अभी तक जो भी डेटा साइंस है, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी है, वो हमारे द्वारा रेगुलेटेड है पूरी तरीके से। हम कमांड्स के माध्यम से हम उस, हम उस चीज़ में प्रोसेसिंग करवाते हैं, वर्क की इंस्ट्रक्शंस देते हैं। Artificial intelligence is automatic, is autonomous अपने आप में, ठीक है। इस आर्टिकल में क्या कहा गया है, उसी का जिक्र करा गया है कि एआई से जो डाइवर्सिटी आई है चीज़ों में काम करने को लेके या आने वाली फील्ड में, उसको हमें समय रहते कंट्रोल करना होगा। मैं ये वाला आर्टिकल पढ़ूँगा आपके लिए। The G twenty declaration, the G twenty declaration stresses the importance of responsible artificial intelligence practices, including the protection of human rights, transparency, fairness and accountability.
This month, G7 nations agreed to draft an international AI code of conduct. जिसके अंदर जी सेवन कंट्रीज़ ने जो मीटिंग हुई थी आखिरी बार, उसमें एआई कोड ऑफ कंडक्ट की बात करी थी। AI code of conduct. Okay, approximately 700 policy instruments are being discussed to regulate AI. मतलब 700 पॉलिसीज की बात करी है कोड ऑफ कंडक्ट में एआई को लेके। A broad agreement exists on the regulatory principles, even though these are minimal interventions in the mechanism to realize them. The root of many, many concerns lies in control. AI regulation को लेके जो जी सेवन कंट्रीज़ में कोड ऑफ कंडक्ट में बात की गई है, इसमें टॉपिक्स को लेकर जी सेवन मीटिंग में ग्रोइंग एआई मार्केट का जिक्र करा गया है, जो कि अपने आप में मैकेंजी जो एक संस्थान है उसके द्वारा 25.6 ट्रिलियन की बताई गई है डॉलर्स, 25.6 ट्रिलियन डॉलर्स। ओके, अब आते हैं कि क्वेश्चन किस चीज़ का है, किस चीज़ को हमें कंट्रोल रखना है, कैसे कर सकते हैं कंट्रोल इसको हम। जैसे कि अभी पिछले एग्जांपल में एनरिको फर्मी के कंट्रोल रॉड वाला एग्जांपल लिया था, मैं इसे डिलीट करता हूँ पहले। ऑथर कहते हैं first, we must establish worldwide consensus regarding the risk of AI. We must establish a worldwide consensus. हमें ग्लोबली एक अपने साथ समझौता होना चाहिए, एक एग्रीमेंट टाइप होना चाहिए जिससे हम एआई को कंट्रोल रखेंगे, मतलब एक दूसरे की मदद से इस टेक्नोलॉजी को। ऐसा नहीं कि यूरोप ने कुछ बना दिया फिर बोल रहा है कि नहीं एआई तो हमारा ऐसे ही रहेगा, हमारे जो सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजीज़ हैं। एशिया में कुछ बना तो वो कह रहे हैं कि नहीं हमारे नियम में ये वैल्यू नहीं है। सबको साथ में मिलकर काम करना होगा। Even a single vulnerability can create avenues for malicious actors to execute far-reaching breaches. Okay, ज़रा से भी गलती होगी तो बड़ी समस्या हो सकती है। It is critical to conceptualize standards which must be met by any public AI service. Standard accelerate safety by minimizing risk, advance quality, pave the path for private public partnership, promote efficiency by eliminating redundancies, and above all, when adopted at an international level, promote their interoperability.
अगली बात, सेकंड पॉइंट जो है हमारा, देखिए आसान भाषा में क्या कहा इन्होंने, यहाँ पे ये सब मेंशन करा हुआ है कि एक ना समझौता टाइप सब लोग का कॉमन होना चाहिए एआई को सही से मेंटेन रखने के लिए। अगला पॉइंट क्या है, States would need a substantial stake in AI design, development and deployment, currently dominated by few companies. जैसे अभी सिर्फ प्राइवेट कुछ कंपनीज हैं जिनके हाथ में पूरी तरीके से एआई का भविष्य है और पूरा कंट्रोल है। स्टेट गवर्नमेंट, स्टेट मतलब कि हमारे राष्ट्र के जो देश हैं, अध्यक्ष हैं, गवर्नमेंट को भी इसमें अपनी हाथ पांव डालना पड़ेगा, वरना ये प्राइवेट कंपनीज खेलेंगी बाद में गवर्नमेंट के साथ। The recently announced partnership between UAE Emirate of Ras Al Khaimah and Humans AI to establish a zone where companies securely govern and run their AI models with transparency is one such pilot. कैसे स्टेट गवर्नमेंट की कर सकती है, ये तो नहीं ऑफिस में जाके बैठ जाएगी। यूएई में हुआ है, यूएई गवर्नमेंट ने जो जो प्राइवेट कंपनीज एआई पे काम कर रही हैं इनके साथ मिलके एक एक इकोसिस्टम सा बनाया है जिसमें गवर्नमेंट भी टच में रहेगी चीज़ों के और प्राइवेट कंपनीज भी, दोनों मिलके साथ में काम कर रहे हैं एआई को लेके। ठीक है, इस आर्टिकल में इतना ही था। समुद्र में जलवायु परिवर्तन का असर, ये आर्टिकल जनसत्ता का है। क्लाइमेट चेंज जो कि इस समय ओशंस को भी इम्पैक्ट कर रहा है। शुरू करते हैं इसमें। यहाँ पे जलवायु परिवर्तन का असर अब धरती से लेकर समुद्र तक स्पष्ट दिखाई देने लगा है। जहाँ धरती गर्म हो रही है वहीं समुद्र ठंडा नहीं हो पा रहा है। लिहाजा मनुष्य समेत अन्य प्राणियों के रहवासों के तापमान में वृद्धि हो रही है। इस गर्मी का सबसे ज़्यादा असर अमेरिका और यूरोप में अनुभव किया गया। इसकी वजह A M O C, A M O C, Atlantic Meridional Overturning Circulation, Atlantic Meridional Overturning Circulation.
ये है AMOC का कमज़ोर होना है, AMOC का कमज़ोर होना। दरअसल हम ईंधन जलाकर कारखानों, वाहनों और ऊर्जा संयंत्रों में जितनी ऊर्जा पैदा करते हैं उससे करीब साठ गुना यानी एक हज़ार टेरावाट ऊर्जा धरती के पारिस्थितिकी तंत्र में और समुद्र जल के जरिए उष्णकटिबंधीय से उत्तरी ध्रुव की ओर भेजता है। यही यह जो है आपका सर्कुलेट करता है ऊपर की तरफ, ठीक है, जो सर्कुलेशन है ये भेजता है। इसमें भी करीब आधा पानी उत्तर अटलांटिक सागर में जाता है। यह गर्म पानी तटों के साथ उत्तर की ओर बढ़ता है और हम समुद्र में मिलता जाता है। इसके बाद यह पानी वापस दक्षिण की ओर आता है। इसमें क्षार की मात्रा बढ़ती जाती है, लिहाजा समुद्र और धरती दोनों का तापमान बढ़ जाता है। AMOC तंत्र का कमज़ोर पड़ना कारण समुद्र तटीय इलाकों के समुद्र में पानी ज़्यादा खारा हो रहा है। नतीजतन ताप एक समान मात्रा में धरती पर नहीं पहुंच रहा। यही वजह है कि इस बार दक्षिण पश्चिम अमेरिका, यूरोप, भूमध्य सागर देश और चीन में ज़्यादा गर्मी पड़ी। मौसम में बदलाव का असर समुद्र की सतह पर भी दिखाई देने लगा है ना। ये वार्म हो रहा है, ओशन ओशन गर्म हो रहा है आपका, है ना, वार्म हो रहा है, ओशन गर्म हो रहा है। आगे आते हैं, नए अनुसंधानों से पता चलता है कि पिछले पचास वर्ष में समुद्र में ऐसे क्षेत्रों का विस्तार हुआ है जहां ऑक्सीजन की मात्रा में आशातीत कमी दर्ज की गई है। ऐसा आंशिक आशा आशंका जताई गई है कि इसका सीधा संबंध वैश्विक जलवायु परिवर्तन से है। यह परत ऊपर नीचे दोनों तरफ फैली रही है। आमतौर पर जलवायु परिवर्तन के नमूनों से पता चलता है कि मानवीय क्रियाकलापों के कारण समुद्री सतह गर्म होगी, समुद्री पानी के मंथन की स्वाभाविक दिनचर्या प्रभावित होगी। ऐसे होने पर भीतर के पानी में ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगा। जर्मनी के क्रियल विश्वविद्यालय के प्रोफेसर लोथर स्ट्रोमा के नेतृत्व में किए गए के नेतृत्व में किए गए एक अनुसंधान से पता चला है कि उक्त प्रक्रियाएं आरंभ हो चुकी हैं। स्ट्रामा और उनके साथियों ने तीन महासागरों में जगह जगह पर 300 से 700 मीटर तक की गहराई में स्थित परत पर ऑक्सीजन की मात्रा को वैज्ञानिक तरीकों से नापा। इन आंकड़ों से मालूम हुआ कि पिछले 50 वर्षों में समुद्र की इस परत में ऑक्सीजन की मात्रा घटती गई है। गौरतलब है कि ये समुद्री रेगिस्तान उन समुद्री मृत क्षेत्रों से अलग है। एक डेड जोन टर्म होता है वो डेड जोन उससे अलग है। यहाँ धरती से धरती से बाहर आने वाले नाइट्रोजन उर्वरकों की वजह से अचानक शैवाल की वृद्धि होती है, फिर यह शैवाल मरने लगते हैं। इन मृत शैवालों पर बैक्टीरिया की वृद्धि होती है। अपनी वृद्धि के दौरान बैक्टीरिया ऑक्सीजन सोख लेते हैं, यानी ज़्यादा से ज़्यादा पोषण की वजह से ऑक्सीजन ख़त्म हो जाती है, है ना। ऑक्सीजन की घटी हुई मात्रा के आधार पर प्रशांत महासागर के पूर्व कटिबंधीय भाग और हिंद महासागर के उत्तरी भाग को अर्ध विषैला कहा जाता है, है ना। यहाँ ऑक्सीजन की मात्रा इतनी कम हो चुकी है कि परिस्थितियाँ पारिस्थितिकी पर असर पड़ने लगा है। ऐसे अर्ध विषैले पानी में इतनी ऑक्सीजन नहीं होती कि नाइट्रोजन उसे क्रिया क्रिया करके नाइट्रेट का निर्माण कर सके, जो कई जीवों के लिए पोषण का स्रोत होता है। इसकी अनुपस्थिति अनुपस्थिति में सूक्ष्म जीव को पोषण नहीं मिल पाता। गौरतलब है कि ये प्लवक ही समुद्री तंत्र में पोषण के बुनियादी आधार हैं। देखिए, वो कह रहा है कि ऑक्सीजन ब्लॉक हो रही है। ऑक्सीजन जो है आपकी, जैसे मैंने आपको बताया अभी कि कैसे शैवाल और कवक जो नाइट्रोजन निकलती है ज़मीन के नीचे से, वो ओश, ओशंस में अब्जॉर्ब हो जा रही है और वहीं रुक जा रही है, मगर ये नाइट्रेट्स वगैरह फॉर्म नहीं कर रही है, ये उसी डेड डिकिंग मैटर पे फॉर्म होके लेयर बना रही है, जिससे क्या हो रहा है, ऑक्सीजन का फ्लो इनटेक आउटटेक कम हो रहा है। ठीक है, विभिन्न अध्ययनों में पता चला है कि सन 2050 तक भारत का धरातलीय तापमान तीन डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा बढ़ चुका होगा। सर्दियों के दौरान यह उत्तरी और मध्यम भारत में तीन डिग्री सेल्सियस तक बढ़ेगा, दक्षिण भारत में दो डिग्री तक। इस इससे हिमालय के शिखरों से बर्फ़ पिघलने और वहाँ से निकलने वाली नदियों में जल बहाव तेज हो जाएगा। चलते मध्य भारत में सर्दियों के दौरान वर्षा में दस से बीस फीसद की कमी आ जाएगी और उत्तरी पश्चिम भारत में तीस फीसद तक। अध्ययन बताते हैं कि इक्कीसवीं सदी के अंत तक भारत में वर्षा सात से दस फीसद बढ़ेगी, लेकिन सर्दियां कम हो जाएंगी। कितना ही पर्यावरण को हम बदलते हम देखेंगे। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूनेप के वैज्ञानिकों ने खुलासा किया कि बढ़ते तापमान के कारण हिमनदों के पिघलने से नेपाल की 20 और भूटान के 24 हिम झीलों का पानी उफान पर है। अगले पाँच वर्षों के दौरान हिमालय की इन चौवालीस हिम झील से निकला पानी नेपाल और भूटान के साथ साथ भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्रों को और अन्य पड़ोसी देशों को भी साथ में डुबो ले जाएगा। जलवायु का निरंतर परिवर्तन एक खतरा नज़र आ रहा है, है ना। ग्लेशियर्स पिघलते हैं, ग्लेशियर पिघलने से बनते हैं ग्लेशियल लेक। ठीक है, दिखाता हूँ।
ग्लेशियर्स होते हैं, जैसे मान लो ये ग्लेशियर है ऊपर, जितने ग्लेशियर पिघलेंगे तो ये पानी कहाँ जाएगा, कहीं तो कहीं तो इकट्ठा होगा ना, वहाँ पे ग्लेशियर लेक बन जाते हैं। ये किस पे होते हैं, ये ऊंचाई पे होते हैं। जितना ज़्यादा ग्लेशियर पिघलेगा उतना पानी यहाँ पे बढ़ेगा, जितना पानी यहाँ पे बढ़ेगा एक टाइम बाद ये ओवरफ्लो हो जाएगा, ये ओवरफ्लो हो जाएगा। ये ओवरफ्लो होगा तो जो घाटियों में मकान बने होते हैं, जो आपके घाटी होती है ना, घाटी ऐसी होती है, यहाँ पे देखते हैं मकान बने हुए हैं, जैसे कोने कोने बने हुए हैं, या कोई ग्लेशियर के पास में कोई ऐसे मकान यहाँ पे बने हुए हैं, यहाँ पे बने हुए हैं, नीचे की तरफ बने हुए हैं। ग्लेशियर लेक तो ऊपर होगा हमेशा, अब मानव बस्ती नीचे होगी, तो ये बाढ़ से बह जाएँगे। खतरा है हर किसी के लिए, खासकर पहाड़ी क्षेत्रों में रहने वाले लोग के लिए, और जो भी इनके निकट रहने वाले शहर पड़ते हैं, पूर्वी भारत या पूर्वी अन्य राष्ट्र। आगे आते हैं। यहाँ पे हम बात देख रहे हैं कि विजन 2030 है, ये असल में सऊदी अरेबिया का है। और सऊदी अरेबिया का जिक्र मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि हम हाल ही में क्योंकि अभी स्टेट visit में थे g20 के बाद, तो बहुत सी बातों पर जिक्र करा है इन्होंने। India Saudi Arabia have been begun discussion on trade in national currencies, national currency में ट्रेड हो पाएगा, ठीक है। Indian conducts trades in national currency with UAE, हमारी मतलब मुद्रा में ही ट्रेड होता है। The side also agree to expedite talks on free trade agreement FTA between India and Gulf Cooperation Council, ठीक है। The ministry said delays had been caused by the lack of chief negotiator. आगे देखते हैं, India Saudi Arabia free trade agreement, free trade agreement के बारे में बात हुई है। Saudi Arabia is India's fourth largest trading partner according to the External Affairs Ministry. Saudi Arabia India का फोर्थ लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है, ठीक है। More than eighty percent of India's crude oil imports are sourced from Saudi Arabia, ठीक है। ये तो ये news हो गई आपकी। अब सऊदी अरेबिया का जिक्र क्यों हो रहा है, इन्हों-, इन्होंने भी अपना सस्टेनेबल विजन रखा हुआ है 2030 का, 2030 का। और ये विजन क्या है, ये है वाइब्रेंट सोसाइटी। ये आपको ना सिर्फ समझाने का प्रयास कर रहे हैं, जैसे हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं ऐसे इनके भी हैं, है ना। थ्राइविंग इकोनॉमी है, एम्बिशियस नेशन, ओके। इसमें ये बहुत चीज़ों पर काम करेंगे अपने देश में, हेल्थ पे, एजुकेशन पे, और तमाम चीज़ों पे ये काम करेंगे। current affairs के लिए अगर हम जानें तो इन्होंने एक एक नया शहर बसाने का प्रयास करा है। उस शहर का नाम है नियोम। ये शहर भविष्य का शहर कहते हैं इसे। ये एक ही लाइन पे पूरा शहर बसा होगा, एक ही लाइन पे, मतलब कनेक्टिविटी जो होगी ये एक ही लाइन पे होगी, ठीक है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट, उसके नीचे रोड ट्रांसपोर्ट, उसके नीचे मेट्रो टनल्स। इससे क्या होगा, जो नॉर्मली शहरों में जैसे घूम घूम के जाते हैं गलियों में, यहाँ वहाँ जाते हैं, चक्कर लगा के पूरा आते हैं, जो तेल वगैरह वेस्ट होता है ना, इसको देखते हुए उन्होंने कहा है कि फ्यूचर सिटी एक ही लाइन में सब कुछ होगा आपका, पूरा शहर एक ही लाइन में होगा, कोई कॉलोनी नहीं, पूरा शहर एक ही लाइन में होगा। अलग से देखिएगा इसके बारे में, बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है, मैं यहाँ ज़्यादा आपको बता नहीं पाऊँगा इस बारे में। अब सऊदी अरेबिया की बात हो रही है तो जान लेते हैं उसके आसपास चीज़ों को। देखिए आप यहाँ पे यमन है, साउथ वेस्ट पार्ट में, Oman, UAE, Qatar, Bahrain, Iran, Iraq. कैसे याद करोगे? ऐसे बनाओ, ऐसे कुछ भी बना लो, ऐसे बना लो। मैं बड़ा बड़ा पैलेट करता हूँ, स्क्वायर बनाइए, ऐसे लिखिए आप यमन, ऐसे लिखो ओमान, ऐसे लिखो यूएई, यहाँ पे लिखो कतार, यहाँ ऊपर लिखो इराक, इराक के बगल में ऊपर लिखो यहाँ पे सीरिया, सीरिया से नीचे आओ जॉर्डन, जॉर्डन से इधर आओ इसराइल, फिर इधर आ जाओ अलग से इजिप्ट, सूडान। ऐसे मैपिंग याद करी जाती है साथियों।
Okay, Jordan, North West, Israel, Palestine, Syria, Iraq, Yemen, Oman, UAE, Qatar, Iraq, Syria, Jordan, Israel, Egypt, Sudan. Map याद कर लीजिएगा, मैप जरूरी है। ये विजन है सऊदी अरेबिया का, आप देख लीजिएगा, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट ये अच्छी बात है, हर कंट्री का विजन होता है। Indian UK explore possibilities of bond share listing as at Gift City LSE. Finance Minister Nirmala Sitharaman on Monday said India and UK are exploring possibility of listing debt instruments and shares at IFSC Gift City. ये मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि IFSC गिफ्ट सिटी है क्या, ये क्या है गिफ्ट सिटी? क्या किसी ने सिटी गिफ्ट में दी थी या इंडिया को, या क्या कोई शहर ऐसा जिसे इंडिया गिफ्ट में दे रहा है किसी और को? तो गिफ्ट सिटी क्या है? ये बेसिकली मोदी गवर्नमेंट द्वारा एक फाइनेंशियल हब, एक फाइनेंशियल सिटी फॉरेन कंट्रीज़ की तर्ज पे, फॉरेन कंट्रीज़ की तर्ज पे बनाने का प्रयास किया गया और ये सफल भी रहा, और ये सफल भी रहा। गिफ्ट सिटी में इंटरनेशनल ट्रेड, गिफ्ट सिटी में इंटरनेशनल ट्रेड और उसके साथ साथ इंटरनेशनल कंट्रीज़ के सभी बिजनेस कंपनीज, बिजनेस को, बिजनेस को एक सुविधाओं को प्रोवाइड करने की जगह बनाई गई है। ये गुजरात में है आपके, कहाँ पे है? गुजरात में है, गांधीनगर। ये है गांधीनगर गुजरात में है, ठीक है। यहीं पे हमारा इंडिया इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज है, इंडिया इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज है, I I B X. Okay, GIFT City की स्थापना financial service centre authority act 2019 के अंतर्गत की गई थी। ओके, इसे हम फाइनेंशियल सेंटर कहते हैं, फाइनेंस सेंटर, फाइनेंस सेंटर। और इसके बारे में जानेंगे कभी विस्तार एक आर्टिकल में। वैसे हमने इस पर ब्लॉग भी लिखा हुआ है, आप चाहें तो ब्लॉग जाके पढ़ सकते हैं। ये फाइनेंस सिटी है।
India Middle East I M E E C, ये इसके बारे में कल बात कर चुके हैं। ये कॉरिडोर है जो यूरोप को कनेक्ट करेगा इंडिया के साथ और मिडल ईस्ट कंट्रीज़ को ट्रेड के पर्पज़ से, ठीक है। ट्रेड हमेशा से रहा है इंडियन और मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़ का बीच में, ब्रिटिशर्स के टाइम पे भी रहा है, ब्रिटिशर्स से पहले भी रहा है। इसी को फिर से गवर्नमेंट ट्रेड रूट को वापस से मॉडर्न ट्रेड के हिसाब से शुरू कर रही है। आगे बढ़ते हैं। National common mobility card N N C M C, ये हम जानते हैं कि इसका अनाउंसमेंट मोदी गवर्नमेंट द्वारा फोर्थ ऑफ मार्च 2019 को करा गया था। And national common mobility card के माध्यम से ऑल ओवर इंडिया एक ही कार्ड से आप कोई भी मेट्रो, कोई भी ट्रेन, कोई भी बस स्टेशन, टर्मिनल्स को आप एक्सेस कर सकते हो। मतलब आपको हर जगह जा जाकर अलग-अलग टिकट्स या फिर अलग-अलग टोकन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसको लेके आर्टिकल है कि क्या ये योजना सफल रही या फिर ये महज एक, आ, योजना बन के रह गई है। नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड ये रूपे प्लेटफॉर्म पे बेस्ड था। एनपीसीआई इसकी पेमेंट गेटवे प्रोवाइडर थी और ये रूपे प्लेटफॉर्म पे बेस्ड था। ये one card for one nation, ठीक है ना, मोबिलिटी के लिए। लगभग सारे बैंक्स इसे प्रोवाइड कराते हैं सुविधाएँ जो हैं। इसका एजेंडा क्या है? इसका एजेंडा है NCMC is a part of drive to automate and digitize fare collection using automatic fare collection systems. But the project is also part of greater scheme to drive digitization in payments development of smart cities. मतलब स्मार्ट सिटी का ही पार्ट है देखा जाए तो, मोबिलिटी को टेक्नोलॉजी से कनेक्ट करना। With growing demands of the urban centers. This card has a wallet which can be filled with the amount and used pan India in every metro cities available.
Automatic, automatic fare collection A F C, की पॉइंट्स इसके जो हैं, ऑटोमेटिक फेयर कलेक्शन। दूसरी बात, ये नंदन नीलेकनी कमेटी, नंदन नीलेकनी कमेटी की रिकमेंडेशन में से एक रिकमेंडेशन ये भी थी। ये किस पे रन करता है? RuPay card, RuPay card. It can be used in toll taxes, parking lots, Delhi में होते हैं ना डिजिटल पार्किंग लॉट्स हैं, पेमेंट करना होता है कार्ड वगैरह से, यूपीआई से, metro stations, bus, bus stations. फ़ायदा क्या है? हर, हर शहर में जाके अलग-अलग कार्ड खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, एक ही कार्ड से सारा काम हो जाएगा। आगे आते हैं, ये नियोम का ही तस्वीर है, दिखाया मैंने आपको एक ही लाइन में नियोम शहर बसाया जा रहा है। आप देख लीजिएगा इसके बारे में। देखिए invisible layer of infrastructure, connectivity, ये देखिए A I enabled transport, ultra high speed tunnels, transits, है ना, मेट्रो टाइप आपका। सर्विस लेयर में कॉम्प्लेक्स मॉल्स वगैरह होंगे, पेडेस्ट्रियन लेयर ऊपर होगी, पार्क्स, इको ग्रीनरी, मतलब ऊपर जो होगा कुछ भी नहीं होगा, ये इस्टेब्लिशमेंट्स वगैरह सब सर्विस लेयर में होंगे आपके। पढ़िएगा इसके बारे में, अच्छा, अच्छा कॉन्सेप्ट है। आज के लिए इतना ही रखते हैं। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये तरीका अच्छा लग रहा है तो अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। बाकी एम पी पी सी एस का फॉर्म भर लीजिएगा। परीक्षा इसकी 17 दिसंबर 2023 को होनी है। लास्ट डेट का इंतजार मत करिएगा, समय रहते फॉर्म भर दीजिएगा। Thanks for giving your precious time and have a very very nice day.